Hello guys, welcome to our channel. I hope सभी अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने बथुए के रायते की रेसिपी शेयर की है, जो सर्दियों में बहुत ज़्यादा खाया जाता है और हमारी हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है, क्योंकि बथुए में बहुत ज़्यादा आयरन होता है और थोड़ा गर्म भी होता है, जिससे हमारी बॉडी में गर्मी बनी रहती है। तो सब लोग बथुए के पराठे, बथुए की रोटी वगैरह बनाते रहते हैं। तो आज मैंने बनाया है बथुए का रायता। बथुए का रायता बनाने के लिए मैंने ढाई सौ ग्राम बथुए को अच्छे से साफ़ कर लिया है और इसकी जो मोटी मोटी डंडी होती हैं उनको हटा दिया है। अभी बथुए को मैंने वॉश कर लिया है। तो यहाँ पर मैंने बाल्टी में खूब सारा पानी ले लिया है और एक बार बथुए को अच्छे से वॉश कर लिया है। फ्रेंड्स, बथुए को बहुत अच्छे से वॉश करेंगे तो यहाँ पर एक बार तो वॉश कर लिया है, अभी दोबारा से फिर से पानी ले लिया है और बथुए को दोबारा से फिर से साफ़ करेंगे, क्योंकि बथुए के अंदर रेत जैसा होता है गंदगी, और गंदगी बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। तो यहाँ पर दो बार बहुत अच्छे से मैंने अच्छे से पानी में, ज़्यादा से पानी में बथुए को वॉश कर लिया है। अभी जिससे बथुआ अच्छे से साफ़ हो जाए, गंदगी बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। अभी डाल दिया इसमें दो टेबल स्पून पानी और आधा टीस्पून नमक। बथुए को बॉईल करने के लिए मैंने कढ़ाई में रखा है। आप चाहे तो कुकर में, पतीले में, भगोने में, जिसमें भी आप चाहें उसमें बॉईल कर सकते हैं। तो यहाँ पर बथुए को बॉईल होते हुए दो मिनट हो चुके हैं। अभी बथुए को मैं एक चम्मच से चला दूँगी अलट पलट करके, जिससे बथुआ अच्छे से चारों तरफ से गल जाए, बिल्कुल भी कच्चा ना रहे। तो यहाँ पर दो ही मिनट हुए हैं, दो मिनट अभी बथुए को हम और बॉईल करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पर बथुए को लगभग चार पाँच मिनट हो चुके हैं और बथुआ अच्छे से बॉईल हो गया है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी हो गया है। तो बथुए को मैंने अलग रख दिया है, थोड़ी देर इसको कर लेंगे ठंडा। तो यहाँ पर बथुए में मैंने कम ही पानी डाला है और बथुए में फिर भी बहुत सारा पानी हो गया है। फ्रेंड्स, सारा पानी हम इस्तेमाल नहीं करेंगे, थोड़ा पानी हम अलग डाल देंगे। तो यहाँ पर बथुए को मैंने मिक्सी जार में डाल लिया है, दो हरी मिर्ची ले ली है। अभी बथुए का बना लेते हैं पेस्ट और दो टेबल स्पून मैंने बथुए वाला पानी ही डाल के यहाँ पर पेस्ट बनाकर कर लिया है तैयार। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप अगर दही से बना रहे हैं तो दही को अच्छे से फेंट लें, थोड़ा सा पानी डाल के। मैं इसका छाय जो होती है लस्सी, उससे बना रही हूँ यहाँ पर रायता। तो यहाँ पर मैंने एक लीटर छाय ले ली है, उसके अंदर बथुए का मिर्ची वाला पेस्ट डाल दिया है और डाल दी है आधा टीस्पून लाल मिर्ची, आधा टीस्पून वाइट वाला नमक, नॉर्मली नमक, एक टीस्पून डाला ब्लैक नमक और थोड़ा सा जीरा पाउडर डाल दिया है। अभी इसको अच्छे से कर देंगे मिक्स। तो फ्रेंड्स, हरी मिर्ची हमने पहले ही पीसी हुई है और थोड़ी सी लाल मिर्ची डाल दी है। और आप ज़्यादा स्पाइसी खाना पसंद करते हैं तो दो की जगह तीन मिर्ची बथुए के साथ पीस लें और काला नमक ज़रूर डालें, क्योंकि काला नमक से एक तो डाइजेशन अच्छा होता है और दूसरा इसका स्वाद भी बढ़ जाता है। अभी अच्छे से मिक्स कर देंगे तो सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं और जो बथुए का पेस्ट था वो भी लस्सी के अंदर, छाय के अंदर अच्छे से मिक्स हो गया है। अभी चलते हैं, इसमें लगा लेते हैं तड़का। तो तड़का लगाने के लिए यहाँ पर मैंने एक छोटी सी कटोरी रखी हुई है। आप चाहे तो जिसमें भी आप तड़का लगाएं उसमें आप तड़का लगा सकते हैं। तो करछी नहीं है मेरे पास तो यहाँ पर मैंने इंडक्शन के ऊपर ये कटोरी रख दी है, क्योंकि कटोरी इसी काम में आती है ये। और और थोड़ा सा डाल दिया है ऑयल। ऑयल को गर्म करने के बाद डाल दिया है जीरा ज़्यादा सा और थोड़ी सी डाल दिया है हींग, क्योंकि हींग ज़रूरी होती है, हींग से डाइजेशन जो है अच्छा होता है। सारी चीज़ें अच्छे से भुन गई हैं, आप देख रहे हैं हींग भी जीरा भी। अभी इसी कटोरी को मैंने उठा के रायते वाले भगोने में डाल दिया है और बहुत अच्छे से तड़का लगा लिया है। और मैंने जो तड़का बनाया था उसको कुछ सेकंड के लिए ठंडा कर लिया था, एकदम गरम गरम नहीं डाला है। और यहाँ पर हमारा जो रायता है वो बहुत अच्छा बन के तैयार हो गया है। आप चाहे तो इसमें राई का भी तड़का लगा सकते हैं, लेकिन हम लोगों को जीरे हींग का रायता ही ज़्यादा पसंद है। तो यहाँ पर बथुए वाला रायता हमारा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार हो गया है। कैसी लगी ये रेसिपी ज़रूर बताना। काला नमक, हरी मिर्ची का इस्तेमाल ज़रूर करें, तभी रायते का स्वाद जो बढ़ता है। आई होप वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक कर देना। Thanks for watching.